गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, आज के हमने इस वीडियो में हिंदी लिटरेचर का लेसन फोर्टीन नटखट चूहा लिया है। ठीक है, आज हम आपको क्या पढ़ाएँगे? नटखट चूहा। लेकिन चैप्टर शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहूँगी। ठीक है, जैसे कि बच्चों आप जानते हैं कोरोना वायरस क्या है, फैल रहा है, तो आपको उससे बचने के लिए क्या करना है, आपने मास्क पहनना है, सैनिटाइज का यूज़ करना है और एक क्या है, उचित दूरी बनानी है। ठीक है, जैसे आप जानते हैं बच्चों सर्दियों का मौसम आ गया है और विंटर में क्या है, इन चीज़ों का क्या होता है, ज़्यादा डर होता है। तो इसलिए जब भी आप बाहर निकलें तो हमेशा मास्क पहन करके ही निकलें और अपने हाथों को जब आप घर वापस आएँ तो अपने हाथों को क्या करें, हैंड वॉश करें। ठीक है, आप सब्जियाँ यूज़ करते हैं उनको पानी में कम से कम दो घंटे तक दो घंटे तक पानी में रखें। ठीक है, ये कुछ चीज़ें हैं बच्चों जो आपको क्या करनी है, फॉलो करनी है कोरोना से बचने के लिए। तो चलो शुरू करें। ठीक है, नटखट चूहा। अब जैसे नटखट बच्चों आप लोग होते हो नटखट, ऐसे ही कौन है, एक चूहा भी क्या है, नटखट है। बच्चों एक था चूहा। बच्चों एक क्या था, चूहा था। ठीक है, चूहा सबने देखा है, ये होता है चूहा। ठीक है, सबने ही चूहा देखा होगा। वह कैसा था, चूहा था बहुत ही नटखट और बड़ा ही चालाक। चूहा कैसा था, बहुत ही नटखट मतलब शैतान, नटखट मतलब शैतान और बहुत ही चालाक। कुछ ना कुछ शरारत करने का उसका हमेशा मन करता। अब वो क्या है, कुछ ना कुछ शरारत करने का मतलब कुछ ना कुछ शैतानियाँ करने का उसका हमेशा क्या करता था, मन करता था। जैसे आप लोग करते हो शैतानी, ठीक है, ऐसे ही वो चूहा भी क्या था, बहुत ही नटखट और क्या था, चालाक था और उसका भी क्या करता था मन, शैतानी करने का। एक दिन उसने अपने दिल में सोचा, एक दिन उसने क्या करा, अपने दिल में सोचा, आज मैं शहर जाऊँगा। उसने अपने मन में क्या सोचा कि मैं आज कहाँ जाऊँगा, शहर जाऊँगा। बारिश के कारण बिल से बाहर निकले निकले बहुत दिन बीत गए। अब वो क्या कह रहा था कि लगातार जब बारिश हो रही थी तो बारिश में क्या वो बाहर नहीं निकल पाया, जैसे हम लोग नहीं निकल पाते हैं बारिश में, तो ऐसे ही वो चूहा भी क्या है अपने बिल से बाहर नहीं निकल पाया बारिश के कारण। ठीक है, निकले बहुत दिन बीत गए थे बारिश के कारण बिल से बाहर निकल, उसने सोचा कि ये बहुत दिन हो गए हैं बारिश से बाहर, बारिश होने के कारण मैं बिल से बाहर भी नहीं निकला हूँ, तो मैं क्या हो गया हूँ, घर में बोर हो गया हूँ। घर में बैठे बैठे दिल घबरा गया।
अब क्या हो गया उसका, घर में बैठे बैठे दिल घबरा गया। मतलब वो घर में बैठे बैठे क्या हो गया है, बोर हो गया। जैसे आप लोग होते हो बारिश में अंदर ही अंदर बैठे बैठे, ठीक है। नटखट चूहा झटपट तैयार होकर शहर की ओर निकल पड़ा। अब नटखट चूहा क्या हुआ, वो झटपट से जल्दी से तैयार हो गया और कहाँ के लिए निकल पड़ा, शहर के लिए निकल पड़ा। वह मस्ती से झूमता हुआ चला जा रहा था। वह क्या है, मस्ती से झूमता हुआ चला जा रहा था। मतलब मस्त होकर के, बिल्कुल एकदम मस्त होकर के क्या है, शहर की तरफ़ जा रहा था। कि रास्ते में उसे एक बड़ी सी कपड़े की दुकान दिखाई दी, ठीक है। अब वो मस्ती में झूमता हुआ जा रहा था कि रास्ते में उसे क्या दिखाई दिया, एक कपड़े की दुकान दिखाई दी। दुकानदार अपनी दुकान खोलकर अंदर जा ही रहा था। दुकानदार क्या कर रहा था, अपनी दुकान खोलकर अंदर जा ही रहा था कि नटखट चूहा भी चुपचाप उसके पीछे अंदर चला गया, ठीक है। अब आप लोगों ने देखा होगा दुकान में बच्चों चूहे क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा होते हैं। तो वह चूहा जैसे ही वो दुकानदार ने क्या करा, दुकान खोली, उससे पहले वो चूहा क्या हो गया, उस उस दुकान के अंदर घुस गया। जैसे ही दुकान अपनी जगह पर बैठा, अब जैसे ही दुकानदार क्या हुआ, अपनी जगह पर बैठा, अपनी कुर्सी में बैठा, उसकी नज़र चूहे पे पड़ी। उसकी नज़र किस पे पड़ी, चूहे पर पड़ी। दुकानदार ने कहा, अरे तू मेरी दुकान में क्या कर रहा है, चल भाग यहाँ से। अब दुकानदार ने चूहे को क्या कहा कि तू मेरी दुकान में क्या कर रहा है, यहाँ से भाग जा। चूहा बोला, मैं अपनी टोपी के लिए कुछ कपड़ा खरीदने आया हूँ। अब चूहे ने क्या बोला कि मैं अपनी टोपी के लिए क्या करने आया हूँ, कुछ कपड़ा खरीदने आया हूँ। दुकानदार हंसा, हा हा हा, हट यहाँ से। दुकानदार क्या है, हंसा और बोला, हट यहाँ से, मैं चूहों को कुछ नहीं बेचता। मैं क्या हूँ, चूहों को कुछ नहीं बेचता। अब क्या चूहों को हम कपड़े बेचते हैं? नहीं। तो उस दुकानदार ने भी क्या कहा कि मैं चूहों को कुछ नहीं बेचता हूँ। चूहा गुस्से में बोला, तुम मुझे कपड़ा नहीं बेचोगे? दुकानदार बोला, भाग यहाँ से, बेकार मेरा समय बर्बाद ना कर। चूहा चिल्लाया, तुम मुझे कपड़ा देते हो या नहीं? दुकानदार बोला, नहीं, बिल्कुल नहीं। इस बार नटखट चूहे ने गाना गाया, रातों रात मैं आऊँगा, अपनी सेना लाऊँगा, तेरे कपड़े कुतरूँगा। उसने क्या कहा कि मैं रातों रात आऊँगा, अपनी सेना भी लाऊँगा और तेरे कपड़े क्या करूँगा, कुतरूँगा। कुतरूँगा मतलब काटूँगा। जैसे क्या होता है, चूहे क्या करते हैं, घर में जो भी चीज़ होती है उसको काटते हैं, जैसे कपड़े हो गए, ठीक है। तो उसने भी यही कहा कि मैं रात को आऊँगा और अपनी सेना लाऊँगा। सेना लाऊँगा मतलब अपने साथ अपने और दोस्तों को भी लेकर आऊँगा और तेरी दुकान में जितने कपड़े हैं उनको सब क्या कर दूँगा, काट दूँगा।
दुकानदार डर कर बोला, चूहे भैया ऐसा ना करना, मैं अभी तुम्हें रेशमी कपड़े का टुकड़ा देता हूँ। अब उसने क्या कहा, चूहे भैया ऐसा ना करना, मैं अभी तुम्हें रेशमी कपड़े का क्या देता हूँ, टुकड़ा देता हूँ। और उसने चूहे को रेशमी कपड़े का टुकड़ा दे दिया। और उसने क्या करा, चूहे को क्या करा, रेशमी कपड़े का टुकड़ा दे दिया। कपड़ा लेकर चूहा उछलता कूदता दुकान से बाहर निकल गया। अब क्या है, उसने चूहे ने क्या करा, कपड़ा लेकर के दुकान से क्या है, बाहर क्या है, कूदते हुए उछलते हुए बाहर निकल गया। फिर वह एक दर्जी की दुकान में आ पहुँचा। फिर वो कहाँ पहुँचा, एक दर्जी की दुकान में आ पहुँचा। चूहे ने कहा, दर्जी जी मुझे तुमसे कुछ काम है। चूहे ने दर्जी से क्या कहा कि मुझे तुमसे क्या है, कुछ काम है। काम? क्या काम? दर्जी ने गुस्से से पूछा। चूहे ने दर्जी को रेशमी कपड़ा दिया और कहा, कृपया इस कपड़े की एक अच्छी टोपी सिल दो। उसने क्या करा, चूहे ने दर्जी को रेशमी कपड़ा दिया और कहा, इस कपड़े की क्या कर दो, एक अच्छी सी टोपी सिल दो। दर्जी हंसा, चल हट यहाँ से, मेरा समय खराब ना कर, मेरा मेरे पास तेरा काम करने का समय नहीं है, दर्जी ने कहा। अब चूहे को गुस्सा आ गया। वह ज़ोर से चिल्लाया, तुम मेरी टोपी सिलोगे या नहीं? नहीं नहीं नहीं, दर्जी ने कहा। तो ठीक है, चूहा बोला और गाने लगा। तो बच्चों, चूहे ने क्या है, इसको भी ऐसे ही डराया, रातों रात मैं आऊँगा, अपनी सेना लाऊँगा, तेरे कपड़े कुतरूँगा। ठीक है, चूहे ने क्या करा, दर्जी को भी ऐसे ही डराया कि मैं रात को आऊँगा और अपने साथ और चूहे भी लेकर आऊँगा और तेरे जितने भी कपड़े हैं उनको सबको क्या कर दूँगा, कुतर दूँगा। कुतरना मतलब काट दूँगा। दर्जी ने कहा, चूहे भैया ऐसा ना करना, मैं अभी तुम्हारी टोपी बनाता हूँ। चूहे ने क्या, दर्जी ने क्या कहा, चूहे भैया ऐसा ना करना, मैं अभी तुम्हारी टोपी, तुम्हारे लिए टोपी सिल देता हूँ। और थोड़ी ही देर में दर्जी ने चूहे के लिए एक सुंदर सी रेशमी टोपी तैयार कर दी। और थोड़ी ही देर में क्या हुआ, दर्जी ने क्या करा, चूहे के लिए एक सुंदर सी रेशमी टोपी तैयार कर दी। नटखट चूहे ने उसे पहना और फिर अपना चेहरा आईने में देखा। अब जो ये नटखट चूहा था, इसने क्या करा, वो टोपी पहनी और अपना चेहरा क्या करा, आईने में देखा। यह टोपी तो एकदम सादी है। अब उसको क्या लगा कि यह टोपी कैसी है, एकदम सादी, सादी मतलब साधारण है। मैं इस पर चमकीले सितारे लगवाऊँगा, चूहे ने सोचा। अब उसने क्या सोचा, ये टोपी तो बड़ी ही साधारण लग रही है, तो मैं इसमें अब क्या करूँगा, चमकीले सितारे लगवाऊँगा।
वह कूदता फांदता दुकान से बाहर निकल गया। वह सड़क पर शान से चल रहा था कि उसकी नज़र एक छोटी सी दुकान पर पड़ी जहाँ सुनहरे और रुपहले सितारे बिक रहे थे। ठीक है, अब उसने क्या सोचा कि मेरी टोपी तो बहुत ही साधारण लग रही है तो मैं इसमें क्या लगाऊँगा, सितारे लगाऊँगा। तो वह कूदता हुआ, ठीक है, कूदता फांदता उछलता, फांदना मतलब उछल करके दुकान से बाहर निकल गया और सड़क पर बड़े ही मज़े से चल रहा था। तो उसकी नज़र कहाँ पड़ी, एक छोटी सी दुकान पर पड़ी जहाँ सुनहरे और रुपहले सितारे बिक रहे थे। जहाँ क्या हो रहे थे, सितारे बिक रहे थे। अंदर जाकर वह इधर उधर उछलने कूदने लगा। अंदर जाकर के क्या हुआ, वह क्या करने लगा, इधर उधर उछलने कूदने लगा। दुकानदार ने कहा, अरे चल यहाँ से, तू यहाँ क्या करने आया है? दुकानदार ने क्या कहा, अरे चल यहाँ से, तू हमारी दुकान में क्या कर रहा है? चूहे ने कहा, मैं अपनी टोपी के लिए सुनहरे और रुपहले सितारे खरीदने आया हूँ। मैं अपनी टोपी के लिए क्या करने आया हूँ, सुनहरे और रुपहले सितारे खरीदने आया हूँ। दुकानदार ने कहा, भाग यहाँ से, मुझे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश न कर। एक चूहे को सितारों से क्या मतलब? तुम मुझे सितारे बेचोगे या नहीं? चूहे ने गुस्से से पूछा। ठीक है, उस दुकानदार ने क्या कहा, भाग यहाँ से, मुझे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश मत कर। एक चूहे को सितारों से क्या मतलब? अब क्या चूहे सितारे लगाते हैं टोपी में? पहले तो वो टोपी नहीं पहनते हैं। तो उसने भी यही कहा कि चूहे को सितारों से क्या मतलब? फिर उसने चूहे ने क्या जवाब दिया कि तुम मुझे सितारे बेचोगे या नहीं बेचोगे? नहीं नहीं, मैं तुम्हें सितारे नहीं बेचूँगा। अब चूहे ने क्या है, फिर दुकानदार को डराया। फिर चूहे ने उत्तर दिया, रातों रात मैं आऊँगा, अपनी सेना लाऊँगा, सारे सितारे बिखेरूँगा। ठीक है, उसने क्या कहा कि मैं रात को आऊँगा और अपनी सेना भी साथ में लाऊँगा और तेरे जितने भी सितारे हैं उनको बिखेर दूँगा। बिखेरना मतलब फैला दूँगा। बच्चों, अब मैं आपको वर्कशीट एक्सप्लेन करूँगी, ठीक है। पहला है हमारा प्रश्न कठिन शब्द। कठिन शब्द हैं नटखट, झटपट, दुकानदार, चालाक, चिल्लाया, सितारे, राजमहल, महाराज, सिंहासन, सिपाही, सरपट, गद्दी। ठीक है, हमारा अगला प्रश्न है शब्द अर्थ। नटखट शैतान, चालाक चतुर, झटपट जल्दी शीघ्र, समय वक्त, हैरान चकित, सिंहासन राजगद्दी।
सिपाही, सैनिक। रात, रात्रि। अगला प्रश्न है हमारा, रिक्त स्थान भरो। चूहा बहुत ही क्या था बच्चों? नटखट नटखट और क्या था? चालाक। नटखट चूहा डैश की ओर निकल पड़ा। कहाँ की ओर निकला था? शहर। दुकानदार ने चूहे को डैश कपड़े का टुकड़ा दिया। कौन से कपड़े को, कपड़े का टुकड़ा दिया था बच्चों? रेशमी। यह तो, यह डैश तो एकदम सादी है। क्या है? यह टोपी। राजा अचानक चूहे को देखकर डैश हुआ। क्या हुआ? हैरान। अगला प्रश्न है हमारा सही गलत। चूहा कपड़े की दुकान में घुस गया। सही या गलत? सही। दर्जी ने चूहे के लिए टोपी तैयार की। दर्जी ने क्या करा था? चूहे के लिए टोपी बनाई थी। तो ये भी क्या है? सही। चूहा राजमहल राजमहल में राजा से मिलने गया। चूहा कहाँ गया था बच्चों? राजमहल में राजा से मिलने गया था। तो ये भी क्या है? सही। राजा ने चूहे को अपने सिंहासन में बैठा दिया। राजा ने क्या करा? चूहे को अपने सिंहासन में बैठा दिया। तो ये क्या है बच्चों? गलत। सिपाही चूहे को पकड़ने दौड़े। सिपाही क्या हुए? चूहे को पकड़ने के लिए दौड़े। तो ये क्या है? सही। ठीक है बच्चों, थैंक यू बच्चों, हैव अ नाइस डे।